मान्निय अध्यक्ष महोदय, मैं प्राथमिक्ता छै युवा शक्ती की ओर बढ़ूंगी. हमारे युवाओं को सशक्त बनाने और अम्रित पीठी को उनके सपनों को साकार करने में मदद करने के लिए. हमने राश्चिय शिक्षा नीती तैयार की है, जो अपने दाइरे में बहुत व्यापक है, लेकिन इसमें से एक चीज किलिंग अपनाई गई आर्थिक नीतियों पर भी ध्यान केंद्रित करना है, जो रोजगार, स्रिजन और पैमाने की सुविधा प्रदान करती है, और व्या इतर युवाओं में कौशल की कमी को पूरा करने के लिए शुरू की जाएगी, नौकरी के प्रशिक्षन पर उद्योग साझेदारी और उद्योग की जरूरतों के साथ पार्थिक्रमों के संरेखन पर बल दिया जाएगा, यह योजना उद्योग 4.00 जैसे नए यूग के प तीन दी प्रिंटिंग, ड्रोन और अन्य सॉफ्ट स्किल्स, युवाओं को अंतराश्य अवसरों के लिए कौशल प्रदान करने के लिए विभिन्नर राज्यों में 30 कौशल भारत अंतराश्य के इंद्र स्थापित किये जाएंगे, स्किलिंग के लिए डिजिटल एकोसिस्टम को यूनिफाइड स्किल इंडिया डिजिटल प्लाटफॉर्म के लाउंच के साथ और विस्तारित किया जाएगा ताकि मांग आधारित अप्चारिक स्किलिंग को सक्षम बनाया जा सके, MSMI सहित म्योक्ताओं के साथ जोड़ा जा सके और उद्यमिता योजनाओं तक पहुँच को सुगम बनाया जा सके, तीन साल में 47 लाख युवाओं को वजीफा और सहायता प्रदान करने के लिए अखिल भारतिय राष्टिय शिक्षुता प्रोटसाहन योजना के तहट प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरन शुरू किया जाएगा, परियतन माननिय अध्यक्ष महोदय एक एकी कृत और अभिनव द्रिश्टिकोन के साथ कम से कम पचास गंतवियों को चुनोती मोड के माध्यम से चुना जाएगा, इसके अलावा, फिजिकल कनेक्टिविटी, वर्चुल कनेक्टिविटी, टूरिस्ट गाइड, भोजन के लिए उच्चमानक, सडके और परियतक सुरक्षा जैसे पहलों के अलावा, परियतकों के अनुभव को बढ़ाने के लिए सभी प्रासंडी पहलों को अप पर उपलप्थ कराया जाएगा, प्रत्ते गंतवियों को एक पूर्ण पैकेज के रूप में विक्सित किया जाएगा, परियतन के विकास का फोकस देशी विदेशी परियतकों पर रहेगा,